नमस्कार आपका पुनह स्वागत है आपके अपने चैनल वास्तगुरो में आज के एपिसोड में मैं सपने के बारे में बताने जा रहा हूँ कि आखिर क्यों आता है मंदिर के दर्शन का सपना और इसके क्या क्या होते हैं संकेत इसके बारे में पूरी जानकारी आप आज के एपीसोड में जान सकते हैं आप मेंसे कई लोग ऐसे होंगे जिन्हें कभी न कभी ऐसा कोई सपना जरूर दिखा होगा जिसमें आप तीर्थ यात्रा पर जा रहे हों किसी भगवान के दर्शन कर रहे हों या फिर किसी खास मंदिर में पूजा कर रहे हूं कई लोग ऐसे भी हो सकते हैं जिन्हें ऐसा सपना बार बार दिखाई देता है आज के एपिसोड में हम जानेंगे कि ऐसे सपने का क्या मतलब है और इसके क्या शुब या अशुब फल होते हैं इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर करें एवं बेल आइकोन जरूर दबाईए जिससे आने वाले एपिसोड की पहली सूचना आपको मिल सके स्वपन शास्त्र में इसके बारे में क्या बताया गया है इसकी पूरी विश्प्रित जानकारी आज में देने जा रहा हूँ इस एपिसोड को अंत तक देखिए यदि आप वास्तु शास्त्र से संबंधित किसी भी शंका का समाधान करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिये गए वाट्सएप नंबर पर एपॉइंटमेंट लेकर के संपर्क भी कर सकते हैं जादातर लोगों को सोते समय सपने दिखाई देते हैं ये सपने कभी आने वाली किसी घटना के बारे में बताते हैं तो कभी बीते हुए समय की कहानी बताते हैं सपने आपके दिमाग की रचना भी हो सकती है लेकिन जब बात स्वपन शास्त्र की होती है तो कुछ स्वपनों का एक खास मतलब होता है और ये आपके जीवन में आगे क्या शुब या अशुब होने वाला है इसके बारे में आपका सपना बताता है ऐसा ही एक सपना होता है मंदिर दर्शन का सपना आप में से कई लोग ऐसे होंगे जिन्हें कभी न कभी ऐसा कोई सपना जरूर दिखा होगा जिसमें आप तीर्थ यात्रा पर जा रहे हों किसी भगवान के दर्शन कर रहे हो या फिर किसी खास मंदिर में पूजा कर रहे हो कई लोग ऐसे भी हो सकते हैं जिन्हें ऐसा सपना बार बार दिखाई देता है आए जानते हैं इसका क्या संकेत हो सकता है ऐसा मंदिर देखना जहां आप काफी समय से जाना चाहते हैं यदि आप सपने में ऐसा कोई मंदिर देखते हैं कि आप काफी समय से वहां जाना चाहते हैं और किसी कारण वस जा नहीं पा रहे हैं तो इस सपने का मतलब है कि आपकी जल्द ही उस मंदिर दर्शन की इक्षा पूर्ण हो सकती है जिसके बारे में आप काफी लंबे समय से सिर्फ सोच रहे हैं सपने में मंदिर देखने के ज़्यादा शुब संकेत होते हैं और ये सपने आपकी आस्था की ओर संकेत करते हैं आपको यह एपिसोड कैसा लगा कमेंट करके अवश्य बताईएगा मिलते हैं अगले एपिसोड में ऐसी ही प्रामाडिक जानकारी के साथ देखते रहिए आपका अपना चैनल वास्तगुरू नमस्कार